दोस्तों आपने अक्सर सुना होगा अपनी गली में कुत्टे भी शेयर होते हैं दोस्तों आज तक आपने एक से बढ़ कर एक पढ़ाकू लोग देखे हूंगे लेकिन इस छोटी से बच्ची को देखकर आप वो सभी को भूल जाएंगे इस बच्ची की मॉम बाइक चला रही है और ये बच्ची पीछे बैड कर अपना हूंबर्ग कर रही है दोस्तों हम लोग अपनी जिन्दगी में रूज कई तरह की घटनाएं देखते हैं लेकिन कुछ घटनाएं ऐसी होती हैं जिन हम पूरी जिन्दगी भुला नहीं पाते आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कुछ ऐसे अनुकी वीडियो के बारे में जिन्ने देखकर वाकई आप कहेंगे सबसे पहले इस बोतल को दीखी कोई आदमी इस बोतल को अपने बाय हाथ से पकड़ रहा है लेकिन देखते ही देखते इसका बाया हाथ दाय हाथ में बदल जाता है कुछ सेकंड्स का इस वीडियो वाकई हैरान करने वाला है सुशल मीडिया पर अब तक इसे लाखों लोग देख चुके हैं और देखते देखते मुर्गी का बच्चा उसके मूँ के अंदर चला जाता है शायद ये नन्ना सा चूजा इस लड़की के मूँ को अपना घर समझ रहा होगा सुशल मीडिया पर ये वीडियो वारल होने के बाद इस लड़की ने कैप्शन में साफ साफ लिखा है कि वो चूजा पूरी तरह से सुरक्षित है मूँ के अंदर जाने के बाद उससे कोई नुकसान नहीं हुआ अब घूमते हुए इस आदमे को देख लीजिए लगता है बड़े भाई नासा में जाने की कोशिश कर रहे हैं खुद को इतना घुमाने के बाद अच्छे अच्छों को चक्कर आ जाते हैं पर ये भाई साब भी भी लगे पड़े हैं खैर इनके आवाज से साफ जाहिर हो रहा है कि इनका सिर चक्रा रहा है और वो जोर-जोर से चिला रहे हैं आजकल दरिंदों को भी खेती करने की जरूरत पड़ गई इस आदमी ने किसी राश्चेश की तरह ड्रेस पहनी हुई है और ये खेती करतावा दिखाई दे रहा है दोस्ति हमारी आखों को बाड़ी का सबसे सेंसिटिव पार्ट माना जाता है आखों में पानी के छीटे पड़ते ही हम लोग आखे बंद कर लेते हैं लेकिन इस बहादूर लड़की को देखिए ये लड़की गैजट्स की मदद से अपनी आखों के अंदर लेंस लगा रही है वो भी बेना किसी दिक्कत के भाई मानना पड़ेगा में साब ने इसके लिए काफी ट्रेनिंग की होगी इस कुत्ते की हिम्मत को देख लीजिए मिया भाई कार की खिड़की पर खड़े होकर सावारी का मज़ा ले रहे हैं और इन भाई साब ने तो हद्दीगर दी पेड़ पर उल्टा लटक कर ये म्यूजिक का मज़ा ले रहे हैं सड़क से गुजरने वाले सभी लोग इनने देखकर खुब हज़ रहोंगे कलपना कीजिए आप किसी अंजाने शहर में किसी होटाल में रुके हुए हैं और जैसे आप महां टॉलेट में जाते हैं चारों तरफ एक दो नहीं बलकि सैंकडो सीसी टीवी कैमरे लगे हूँ इतने खतरनाक जासू सी देखकर कई लोग तो टॉलेट करना ही बूल जाएंगे खैर चिंता मत कीजिए टॉलेट में लगे सीसी टीवी कैमरे असली नहीं है बलकि प्लास्टिक के डिजाइन के हुए कैमरे जो सजावट के उदेश्चे से लगाए गए हैं इस तालाब के अंदर कहीं से ये लकड़ी का टुकड़ा आ गया और फिर क्या था बहुत सारे कच्छोय इस लकड़ी के टुकड़े पर बैट कर वाइटमिन डी की कमी को पूरा करने लगे आज तक आपने एक से बड़े एक रईस और आयाश लोगों को देखा होगा लेकिन इस कुत्ते की आयाशी देखकर आप भी सोचने पर मजबूर हो जाएंगे ये कुत्ता सोफे पर लेटकर खाना खा रहा है और अपनी दोनों टांगे पहला कर जिन्देगी का मज़ा ले रहा है सुना था अपनी गले में कुत्ते भी शेर होते हैं आज ये काहवत सच हो गई इस चोटे से पपी को देख लो नाले के पास खड़े दो बड़े-बड़े कुत्तों को पूशिश करने लगी और परिशान हो गई घर के बाहर पार्क में बैठी ये लड़की अपना मुबाइल चलाने में व्यस्त थी लेकिन उसके बगल में खड़े हुए मुर्गे को ये बिलकुल पसंद नहीं आया और उसने लड़की पर हमला कर दिया फाइनली लड़की चला चला कर वहां से भाग गई शायद मुर्गे ने जलन के कारण ऐसा किया हो क्योंकि इतने खुबसुरत लड़की मुर्गे पर ध्यान ना दे कर अपने मुबाइल में व्यस्त थी वाकए इस लड़की का टीचर बहुत खथरनाक होगा तबी तो ये लड़की बाइक पर पीछे बैड़कर अपना होमवर्क कर रही है इस लड़की के जजबे के लिए लाइक तो बनता है आज की वीडियो में बस इतना ही है ऐसे अमेजिंग वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना